ओम शांति आज 18 नवेंबर 2014 दिन सोमवार की साकार मुरले आईए अब सुनते हैं मीठे मीठे बाप दादा के मधूर महवाक्यों को मीठे बच्चे बाप है अविनाशी वैद जो एक ही महामंत्र से तुम्हारे सब दुख दूर कर देता है प्रश्न माया तुम्हारे बीच में विघन क्यों डालती है कोई कारण बताओ उत्तर क्योंकि तुम माया के बड़े ते बड़े ग्रह को हो उसकी ग्रह की खत्म होती है इसलिए विघन डालती है जब अविनाशी वैद तुम्हें दवा देता है तो माया के बिमारी उथलती है इसलिए विघनों से डरना नहीं है मन मनाभव के मंत्र से माया भाग जाएगी ओम शंति बाब बैठ बच्चों को समझाते है मनुष्य मन की शांती मन की शांती कहे हैरान होते है रोज कहते भी है ओम शांती परन्तो इसका अर्थना समझने के कारण शांती मांगते ही रहते है कहते भी है आयम आत्मा अर्थात आयम साइलेंस हमारा स्वधर्म है silence फिर जब की स्वधर्म शान्ती है तो फिर मांगना क्यों? अर्थना समझने के कारण फिर भी मांगते रहते हैं तुम समझते हो यह रावन राज्य है परन्तो यह भी नहीं समझते हैं कि रावन सारी दुनिया का आम और भारत का खास दुश्मन है इसलिए रावन को जलाते रहते हैं ऐसा कोई भी मनुष्य है जिसको कोई वर्ष वर्ष जलाते हो इनको तो जन्म जन्मांतर कल्प कल्पांतर जलाते आए हैं क्योंकि यह तुम्हारा दुश्वन बहुत बड़ा है। पाच विकारों में सब फस्ते हैं। जन्मी भरष्टा चार से होता है तो रावन का राज्य हुआ। इस समय अथा दुख है। इसका निमित कौन? रावन। यह कोई को पता नहीं। दुख किस कारण होता है? यह तो राज्य ही रावन का है। सबसे बड़ा दुश्वन यह है। हर वर्ष उसकी एफ़ीजी बना कर जलाते रहते हैं। दिन प्रती दिन और ही बड़ा बनाते जाते हैं। दुख भी बढ़ जाता है। इतने बड़े-बड़े साधू, संत, महत्माय, राजाया दी हैं। परंतु एक को भी यह पता नहीं है कि रावन हमारा दुश्वन है। जिसको हम वर्ष वर्ष चलाते हैं और फिर खुशी मनाते हैं। समझते हैं रावन मरा और हम लंका के मालिक बने। परंतु मालिक बनते नहीं हैं। कितना पैसा खर्च करते हैं। बाब कहते हैं तुमको इतने अनगिनत पैसे दिये, सब कहां गवाएं। दशेरे पर लाखों रुपए खर्च करते हैं। रावन को मार कर फिर लंका को लूटते हैं। कुछ भी समझते हैं। रावन को क्यों जलाते हैं। इस समय सब इन विकारों की जेल में पड़े हैं। आदा कल्प रावन को जलाते क्योंकि दुखी हैं। समझते भी हैं। रावन के राज्ये में हम बहुत दुखी हैं। यह नहीं समझते हैं, कि सत्युग में यह पांच विकार होते नहीं, यह रावन को जलाना आदी होता नहीं, पूछो यह कब से मनाते आये हो, कहेंगे यह तो अनादी चला आता है, रक्षा बंधन कब से शुरू हुआ, कहेंगे अनादी चला आता है, तो यह सब समझ की बाते हैं ना मनुष्य की बुद्धी में क्या बन पड़ी है न जानवर है न मनुष्य है कोई काम के नहीं स्वर्ग को बिलकुल जानते नहीं समझते हैं बस यही दुनिया भगवान ने बनाई है दुख में याद तो फिर भी भगवान को करते हैं हे भगवान इस दुख से छुड़ाओ परंतु कल्यूग में तो सुखी होना सके दुख तो जरूर भोग ना ही है सीड़ी उतरनी ही है नई दुनिया से पुरानी दुनिया के अंत तक के सब राज बाप समझाते हैं बच्चों पास आते हैं तो बूलते हैं कि सब दुखों की दवाई एक है अविनाशी वैद्द है न 21 जन्मों के लिए सब को दुखों से मुक्त कर देते हैं वैवैद्द लोग तो खुद भी बिमार हो जाते हैं यह तो है अविनाशी वैद्द यह भी समझते हो दुख भी अथा हैं, सुख भी अथा हैं बाप अथा सुख देते हैं वहाँ दुख का नाम निशान नहीं होता सुखी बनने की ही दवाई है सिर्फ मुझे याद करो तो पावन सतो प्रधान बन जाएंगे सब दुख दूर हो जाएंगे फिर सुख ही सुख हुगा गाया भी जाता है बाप दुख हरता सुख करता है आदा कल्प के लिए तुमारे सब दुख दूर हो जाते हैं तुम सिर्फ अपने को आत्मा समझ बाप को याद करो आत्मा और जीव दो का खेल है निराकार आत्मा अविनाशी है और साकार शरीर विनाशी है इनका खेल है अब आप कहते हैं देश सहित देख के सब संबंदों को भूल जाओ ग्रस्त वेवार में रहते अपने को ऐसा समझो कि हमको अब वापिस जाना है पतित तो जाना सके इसलिए मामे कम याद करो तो सतो प्रधान बन जाएंगे बाप के पास दवाई है ना यह भी बताता हूँ माया विघन जरू डाल लेगी तुम रावन के ग्रहक हो ना उनकी ग्रहकी चली जाएगी तो जरूर फत्केगी अर्थात परिशान होगी तो बाप समझाते हैं यह तो पढ़ाई है कोई दवाई नहीं है दवाई यह है याद की यत्रा एक ही दवाई से तुमारे सब दुखतूर हो जाएंगे अगर मेरे को निरंतर याद करने का पुर्शात करेंगे तो भक्ती मार्ग में ऐसे बहुत हैं जिनका मुख चलता ही रहता है कोई न कोई मंत्र राम नाम जपते रहते हैं उनको गुरु का मंत्र मिला हुआ है इतना बार तुमको रोज जपना है उनको कहते हैं राम के नाम की माला जपना इसको ही राम नाम का दान कहते हैं ऐसी बहुत संस्थाय बनी हुई है राम राम जपते रहेंगे तो जगड़ा आदी कोई करेंगे नहीं बीजी रहेंगे कोई कुछ कहेगा भी तो भी रिस्पोंस नहीं देंगे बहुत तो थोड़े ऐसा करते हैं यहां फिर बाप समझाते हैं राम राम कोई मुख से कहना नहीं है यह तो अजपाजाप है सिर्फ बाप को याद करते रहो बाप कहते हैं मैं कोई राम नहीं हूँ राम तो त्रेता का था जिसकी राजाई थी उनको तो जपना नहीं है अब बाप समझाते हैं भगती मार्ग में ये सब सिमरन करते पूजा करते तुम सीड़ी नीचे ही उतरते आए हो क्योंकि वेह सब हैं अन्राइटियस राइटियस तो एक ही बाप है वेह तुम बच्चों को बैट समझाते हैं ये कैसे भूल भूलया का खेल है जिस बाप से इतना बेहत का वर्सा मिलता है उनको याद करें तो चेहरा ही उनका चमकता रहे खुशी में चेहरा खिल जाता है मुखम पर मुस्कुराहट आ जाती है तुम जानते हो बाप को याद करने से हम यह बनेंगे आदा कल्प के लिए हमारे सब दुखदूर हो जाएंगे ऐसे नहीं बाबा कुछ कृपा कर देंगे नहीं यह समझना है हम बाप को जितना याद करेंगे उतना सतोप्रधान बन जाएंगे यह लक्षमी नारायन विश्व के मालिक कितने हर्शित मुखे हैं ऐसा बनना है बेहत के बाप को याद कर अंदर में खुशी होती है फिर से हम विश्व का मालिक बनेंगे यह आत्मा की खुशी के संसकार ही फिर साथ चलेंगे फिर थोड़ा थोड़ा कम होता जाएगा इस समय माया तुमको बहुत हैरान करेगी माया कोशिश करेगी तुमारी याद को भुलाने की सदेव ऐसे हर्शित मुख रह नहीं सकेंगे जरूर कोई समय घुटका खाएंगे मानुशी जिब बिमार पढ़ते हैं तो उनको कहते भी होंगे शिबाबा को याद करो परन्तु शिबाबा है कौन ये किसी को पता नहीं तो क्या समझ याद करें क्यों याद करें तुम बच्चे तो जानते हो बाप को याद करने से हम तमो प्रधान से सतो प्रधान बनेंगे देवी देवता सतो प्रधान है न, उनको कहा ही जाता है डीटी वर्ड, मनुश्यों की दुनिया नहीं कहा जाता, मनुश्य नाम होता नहीं, फलाना देवता, वह है ही डीटी वर्ड, यह है यूमन वर्ड, यह सब समझने की बाते हैं, बाप ही समझाते हैं, बाप को कहा जाता तो तुम सतोप्रधान बन जाएंगे और तुम्हारे सब दुख दूर हो जाएंगे कल्प पहले भी तुम देवी देवता बने थे तुम्हारी सीरत देवताओं जैसी थी वहां कोई भी उल्टा सुल्टा बोलते नहीं थे ऐसा कोई काम ही नहीं होता वह है ही DT वर्ड यह है Human World फर्क है न यह बाप बैट समझाते हैं मनुषे तो समझते हैं DT वर्र को लाको वर्ष हो गए यहां तो कोई को देवता कह नहीं सकते देवताओं तो स्वच्छ थे महानात्मा देवी देवता को कहा जाता है मनुष्य को कभी नहीं कह सकते यह है रावन की दुनिया रावन बड़ा भारी दुश्मन है इन जैसा दुश्मन कोई होता नहीं हर वर्ष तुम रावन को जलाते हो यह है कौन? किसी को पता नहीं है कोई मनुष्य तो नहीं है यह है पांच विकार और इसलिए इनको रावन कहा जाता है, पांच विकारों का राज्जे है न, सब में पांच विकार हैं, यह दुर्गति और सदगती का खेल बना हुआ है, अभी तुमको सदगती के टाइम आधि का भी बाप ने समझाया है, दुर्गति का भी समझाया है, तुम ही ऊच चड़त लक्ष्मी नारायन राम सीता का राज्य होता है अभी तुम बच्चे सब की बायोग्राफी को जानते हो महिमा सारी तुम्हारी है नवरातरी पर पूजा आदी सब तुम्हारी होती है तुम ही स्थापना करते हो श्रीमत पर चल तुम विश्व को चेंज करते हो तो श्रीमत पर पूरा चलना चाहिए ना नंबर वार पुर्शार्थ करते रहते हैं स्थापना होती रहती है इसमें लड़ाई आदी की कोई बात नहीं अभी तुम समझते हो यह पुर्शोत्तम संगम युग है ही बिल्कुल अलग पुरानी दुनिया का अंत नहीं दुनिया का आदी तुमको समझाते तो बहुत है परंटु बहुत है जो भूल जाते हैं पाशन के बाद स्मृति आती है यह यह पुईंट्स समझानी थी हूभू कल्प कल्प जैसे स्थापना हुई है वैसे होती रहेगी जिनोंने जो पद पाया है वही पाएंगे सब एक जैसा पद नहीं पा सकते हैं उच ते उच पद पाने वाले भी हैं तो कम से कम पद पाने वाले भी हैं जो अनन्य बच्चे हैं वे आगे चल कर बहुत फील करेंगे ये साहुकारों की दासी बनेगी ये राजाई घराने की दासी बनेगी, ये बड़े साहुकार बनेगे, जिनको कब-कब इन्वाइट करते रहेंगे, सब को थोड़े ही इन्वाइट करेंगे, सब मुँ थोड़े ही देखेंगे, बाप भी ब्रह्मा मुख से समझाते हैं, सम्मुख सब थोड़े ही देख तुम अभी समुखाए हो, पवित्र बने हो, ऐसे भी होता है जो अपवित्र आकर यहां बैठते हैं, कुछ सुनेंगे तो फिर देवता बन जाएंगे, फिर भी कुछ सुनेंगे तो असर पड़ेगा, नहीं सुनें तो फिर आवे ही नहीं, तो मूल बात बाप कहते हैं मन मना इस एक ही मंतर से तुमारे सब दुख दूर हो जाते हैं, मन मना भव, ये बाप कहते हैं फिर टीचर होकर कहते हैं मद्या जी भव, ये बाप भी है टीचर भी है घुरू भी है तीनों ही याद रहें तो भी बहुत हर्शित मुखावस्था रहे बाप पढ़ाते हैं फिर बाप ही साथ ले जाते हैं ऐसे बाप को कितना याद करना चाहिए भक्ती मार्ग में तो बाप को कोई जानते ही नहीं सिर्फ इतना जानते हैं भगवान है हम सब brothers है बाप से क्या मिलना है वे कुछ भी पता नहीं है तुम अभी समझते हो एक बाप है हम उनके बच्चे सब brothers है यह बेहत की बात है ना सब बच्चों को teacher बन पढ़ाते हैं फिर सब का हिसाब किताब चुक्तु कराए वापिस ले जाएंगे इस छीछी दुनिया से लायक बनाते हैं जो जो लायक बनते हैं वह सत्यूग में आते हैं अच्छा मीठे मीठे सिकिलदे बच्चों प्रती मात पिता बाप दादा का याद प्यार और गुड मॉर्निंग रुहानी बाप की रुहानी बच्चों को नमस्ते रुहानी बच्चों की रुहानी बाप द जादा को याद प्यार, गुड मॉनिंग और नमस्ते। धारना के लिए मुख्य सार, अपनी अवस्था को सदा एकरस और हर्शित मुख रखने के लिए बाप, टीचर और सद्गुरु तीनों को याद करना है। यहां से ही खुशी के संसकार भरने हैं। वर्से की सम्रती से च सहरा सदा चमकता रहे। श्रीमत पर चलकर सारे विश्व को चेंज करने की सिवा करनी है। पांच विकारों में जो फसे हैं उन्हें निकालना है। अपने स्वधर्म की पहचान देनी है। वर्धान सर्व के प्रती अपनी द्रश्टी और भावना प्यार की रखने वाले सर सर्व के प्यारे फरिश्टा भव। अब आप दादा के वर्धान को बिस्तार में समझेंगे। स्वपर में भी किसी के पास फरिश्टा आता है तो कितना खुश होते हैं। फरिश्टा आता सर्व के प्यारे हद के प्यारे नहीं बेहद के प्यारे जो प्यार करे उसके प्य कोई इंसल्ट करे घ्रिना करे तो भी उसके प्रती प्यार वा कल्यान की भावना उत्पन हो क्योंकि उस समय वह परवश है स्लोगन जो सर्व प्राप्तियों से संपन है वही सदा हर्शित है सदा सुखी और खुश नसीब है जो सर्व प्राप्तियों से संपन है वही सदा हर्शित, सदा सुखी और खुश नसीब है ओम शंति